Hey guys welcome back to Knotty Stitches. आज की इस वीडियो में मैं प्लेन Palazzo यानी Trouser के ऊपर pintucks और Lace का इस्तेमाल करके सुंदर सा एक Design बनाऊंगी। इसके लिए मैंने Palazzo की कटिंग पहले से ही करके रखी है और जितनी लंबाई मुझे तैयार चाहिए उससे मैंने पाँच इंच छोटा कट किया है इस Palazzo को। और ये मैंने pintucks करने के लिए कपड़े की कटिंग की है। इसकी चौड़ाई मैंने 3.5 इंच ली है और इसकी लंबाई मैंने अपने Palazzo की मोरी की चौड़ाई से डेढ़ गुना ज़्यादा ली है। जैसे मैंने Palazzo की मोरी की चौड़ाई ली है 11 इंच, इसलिए मैंने pintucks के लिए कपड़े की लंबाई ली है 17 इंच। तो अब हम इस कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक क्रीज़ बनाएंगे। तो यहाँ पर एक क्रीज़ बन गई है। अब हम इसके ऊपर निशान लगाएंगे। चौक की हेल्प से हमें इसी तरह से तिरछे तिरछे निशान लगाने हैं बराबर दूरी पर। इस तरह से तिरछी लाइंस हमें ड्रॉ करनी है और बाद में हम इन लाइंस के ऊपर pintucks करेंगे। तो इसी तरह से मैंने सारे के सारे निशान यहाँ पर ड्रॉ कर लिए हैं। अब हम इन निशानों के ऊपर इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, इस तरीके से हमें pintucks लगाने हैं इसके ऊपर। कपड़े को बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा हमें दबाना है और सिलाई लगानी है। बहुत ही बारीक हमें सिलाइयाँ लगानी है यहाँ पर और बहुत ही सफाई से, क्योंकि हम तिरछे कपड़े पर सिलाई लगा रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है। अगर आपने सिलाई करते हुए तिरछे कपड़े को खींच लिया तो कपड़े में बल पड़ जाएंगे, जिससे कि pintucks बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। तो आपको इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल भी खींचना नहीं है इस कपड़े को। तो इसी तरह से हम pintucks लगाएंगे बहुत ही सफाई से। सारे के सारे कपड़े पर हमें इसी तरह से pintucks लगा लेने हैं। अब यहाँ पर pintucks बनाने के लिए मैं बिल्कुल सेम धागे का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो अलग कलर के धागे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उससे भी pintucks की लुक थोड़ी डिफरेंट आती है। और बहुत बारीक सिलाई आपको यहाँ पर नहीं लगानी है, आपको स्टिच रेगुलेटर को दो नंबर पर सेट कर लेना है और इसी तरह से सिलाई लगाते जाना है। तो यहाँ पर pintucks मैंने अच्छे से कर लिए हैं। अब हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे ताकि ये सारे pintucks हमारे एक ही डायरेक्शन में अच्छे से सेट हो जाएं। अब pintucks वाला Design तैयार करने के बाद हम कटवर्क वाला Design तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है तीन इंच चौड़ा और ग्यारह इंच लंबा। अब इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। अब हम इसके ऊपर एक पिन लगा लेंगे ताकि अपनी जगह से ना हिले। पिन लगाने के बाद हम इसके ऊपर एक हाफ सर्कुलर शेप ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास कोई छोटा ढक्कन अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने पहले बड़े ढक्कन से इस तरह से निशान लगा लिया है और अब मैं इसे कट कर लूँगी।
और इसे कट करने के बाद इसके दोनों तरफ पेन की हेल्प से निशान लगा के इस सर्कुलर शेप को मैं थोड़ा सा कम चौड़ा कर दूंगी। अगर आपके पास कोई कम चौड़ा ढक्कन है तो आप उस ढक्कन की हेल्प से ही एक हाफ सर्कुलर शेप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक हाफ सर्कुलर शेप ड्रॉ कर ली है। अब हम इस पिन को निकाल देंगे और ये देखिए इस तरह से मैंने ये कटवर्क वाला Design यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा फ्यूज़ पेपर कट कर देंगे और इसे कपड़े के ऊपर चिपका लेंगे। तो प्रेस की हेल्प से अब इस कटवर्क वाले Design को मैंने कपड़े के ऊपर चिपका लिया है। अब कपड़े का एक और टुकड़ा लेंगे और इस कटवर्क वाले Design को इस तरीके से उसके ऊपर रखेंगे और अब हम इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। इस तरह से कच्ची सिलाई लगाने पर कपड़ा अपनी जगह से हिलेगा नहीं। अब हम बिल्कुल बारीक बखिए से फ्यूज़ पेपर के बिल्कुल साथ साथ कटवर्क वाले भाग को सिल देंगे इस तरह से। बहुत ही सफाई से फ्यूज़ पेपर के बिल्कुल साथ साथ हमें सिलाई लगानी है। अगर सिलाई टेढ़ी हो जाएगी तो हमारा Design बिल्कुल भी अच्छा बनेगा नहीं, इसीलिए आपको सिलाई बिल्कुल सीधी लगानी है। अब एक्स्ट्रा कपड़ा हमें कट कर लेना है इस तरह से। ये देखिए, इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे और अब यहाँ पर छोटे छोटे कट्स लगाएंगे इस तरह से। कट्स लगाते हुए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि धागा ना कट जाए। तो यहाँ पर भी मैंने छोटे छोटे कट्स लगाए हैं। अब हम इसे पलट के सीधा कर देंगे और यहाँ पर मैंने इसको सीधा करके प्रेस भी कर लिया है। ये देखिए, अब इसके ऊपर लगाने के लिए मैंने कॉटन की ये एजिंग वाली Lace ली है जो कि बाज़ार में बहुत इजीली मिल जाती है। इस तरह की एजिंग वाली Lace आपको अलग अलग पैटर्न्स में मिल जाएगी, तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी Lace लगा सकते हैं। अब इस तरीके से कटवर्क वाले Design के ऊपर हम Lace को रखेंगे और सिल देंगे। अब यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे और इस तरीके से Lace को पलटेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, इस तरह की Lace में जो किनारे वाला भाग होता है वो सिलाई में ही दब जाता है और जो बीच वाला पैटर्न होता है सिर्फ वही नज़र आता है। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने एक तरफ Lace लगा दी है। अब हम दूसरी तरफ pintucks वाला कपड़ा लगाएंगे। तो ये pintucks वाला कपड़ा जो हमने पहले से ही तैयार करके रखा था, इसके ऊपर हम अपने कटवर्क वाले हिस्से को उल्टा करके रखेंगे इस तरह से। pintucks वाले कपड़े की राइट साइड और कटवर्क वाले कपड़े की राइट साइड एक दूसरे को फेस कर रही है और अब हम इसकी Lace के ऊपर सिलाई लगाएंगे।
अब यहाँ पर भी हम कपड़े को सीधा कर देंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे। बिल्कुल सफाई से एकदम सीधी सिलाई हमने यहाँ पर लगा लेनी है। और आप देख सकते हैं कि सिर्फ Lace का बीच वाला हिस्सा जो कि जिगजैग है वही नज़र आ रहा है। Lace की दोनों किनारे वाले साइड्स हमारे अंदर ही दब गए हैं। अब इस तैयार बॉर्डर को हम Palazzo के नीचे अटैच करेंगे इस तरह से। और बहुत ही सफाई से कपड़े को बिना खींचे हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए, बॉर्डर मैंने अच्छे से अटैच कर दिया है Palazzo के नीचे और अब हम यहाँ पर भी एक सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगाने के बाद हम इसके ऊपर एक और Lace लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने येलो कलर की ही Lace ली है, लेकिन इसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट है Palazzo के कपड़े से। आप चाहें तो बिल्कुल सेम कलर की Lace भी यहाँ पर लगा सकते हैं और Lace लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है। आप चाहें तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह की लेसेस लगाने से Design की खूबसूरती और ज़्यादा बढ़ जाती है। और बहुत इजीली ये लेसेस आपको किसी भी टेलरिंग स्टोर से मिल जाएंगी, अलग-अलग साइजेस में और डिज़ाइंस में, और बहुत सारे कलर्स में ये लेसेस अवेलेबल होती हैं। और आप चाहें तो इस तरह की लेसेस ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तो इसके साथ ही Palazzo का ये Design हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको अगले वीडियो किस तरह के देखने हैं। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.